हे गाइस, देखो Market में एक खबर आते हुए नज़र आ रही है कि अमेरिका ने एयर स्ट्राइक कर दिया है। अमेरिका ने एयर स्ट्राइक कर दिया है, क्यों किया है कि ईरान ने एक तरीके से ड्रोन से मतलब ड्रोन हमला किया है अमेरिका में, जिसकी वजह से मतलब जो है चार से पाँच लोग घायल या फिर मर गए हैं अमेरिका में। तो अमेरिका ने भी तुरंत एक्शन लिया है और उन्होंने भी मतलब समझो कि मतलब तुरंत ही एक्शन लिया और उन्होंने भी वहाँ पर घुस के मारा और कम से कम ग्यारह से बारह लोगों को एकदम सटीक निशाना बना के मार दिया उन लोगों को। तो इसके वजह से भी हो सकता है कि आने वाले दिनों में Market में इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। देखो, समझने की कोशिश करते हैं, रशिया और यूक्रेन का जो वार है वो तो चल ही रहा है। देखो अमेरिका भाई क्या होता है कि जब उसके ऊपर कोई चीज़ आती है ना तो वो नहीं छोड़ता है। यहाँ पर देखोगे तो जो बाइडन ने बोल दिया है कि भाई हमारे सैनिकों को मारने वाले को तुरंत छोड़ा नहीं जाएगा, और इन्होंने तुरंत ही मतलब जब इनके जो रक्षा मंत्री होते हैं उनको बोल दिया गया कि भाई जो भी है जल्दी से बदला लो, छोड़ा नहीं जाएगा करके। तो इन्होंने तुरंत ही एयर स्ट्राइक किया और एयर स्ट्राइक करने के बाद वहाँ पर घुस के उन्होंने मारा और सटीक निशाना लगा के मतलब जो है वहाँ पर बमबारी किया गया और मतलब फायरिंग की गई। मतलब समझो कि जितना उन्होंने नुकसान किया था उससे दुगना नुकसान किया गया। अब ईरान में अमेरिका में भाई बहुत बड़ी झगड़ा क्यों हो रहा है, इस तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। ईरान और अमेरिका में एक तरीके से क्या होता है कि देखो, अमेरिका नहीं चाहता कि सामने वाला कभी भी परमाणु बम बनाए, अमेरिका ये भी नहीं चाहता था कि इंडिया भी परमाणु बम बनाए, ठीक है। तो अमेरिका ने बोल रखा था कि भाई देखो, इंडिया किसी भी तरीके से परमाणु बम नहीं बना सकता। हालाँकि सैटेलाइट से नज़र भी रखा जाता था इंडिया के कोने कोने में कि कहीं कहीं पर कोई हलचल तो नहीं हो रही है करके। तो अमेरिका ने बोल दिया था कि भाई अगर तुमने परमाणु बम बना भी लिया तो तुम कहीं पर उसको ट्राई नहीं कर सकते हो, ट्रायल ना तुम ज़मीन पे कर सकते हो, ना तुम हवा में कर सकते हो, ना तुम पानी में कर सकते हो, बोल दिया था। तो भाई इंडिया वाले भी समझदार हैं, उन्होंने बोला ठीक है कोई दिक्कत की नहीं है, इस तरीके से रूल बनाया तो हम उसको फॉलो भी करेंगे, हम ज़मीन के अंदर कर देंगे, ज़मीन के अंदर कर दिया गया, समझ रहे हो, फिर भी केस लड़ा गया लेकिन इंडिया जीत गया करके। उसी तरीके से ये नहीं चाहता कि भाई दूसरे देश भी परमाणु बम बनाए करके, लेकिन वो सामने वाले बनाने की कोशिश कर रहे हैं, वो भी चाहते हैं कि घातक हथियार बनाए करके, तो अमेरिका इसके अगेंस्ट में खड़ा रहता है। और कुछ भी होता है, मान लेते हैं इनको एक बहाना मिल गया किसी तरीके से या गलती पकड़ी गई कि हाँ भाई सामने वाला ऐसा कर रहा है और इन्होंने अमेरिका में छोटी सी भी एक नुकसान किया तो ये लोग नहीं छोड़ते हैं। और संघ मतलब तुरंत ही इन्होंने वार्निंग भी दे दिया, तुरंत ही इन्होंने वार्निंग भी दे दिया कि अगर थोड़ी सी भी गलती की जाती है तो इधर से नहीं छोड़ा जाएगा। और ये जो एयर स्ट्राइक किया गया है ये यूएस कॉन्ट्रैक्टर की वजह से ही किया गया है कि भाई अगर हमारे लोगों को किसी भी तरीके से अगर मान लेते हैं कि परेशानी होती है या किसी भी तरीके से हार्म होता है, कुछ लोग यहाँ पर बहुत बुरी तरीके से घायल भी हैं, तो इस वजह से एयर स्ट्राइक कर दिया गया है। अगर मान लेते हैं कि गलती से भी गलती से भी कुछ और भी आ जाता है, मान लेते हैं ड्रोन हो, हवाई जहाज़ हो या किसी भी तरीके से रेडार के बीच में आ जाता है, रेडार होता है, एक रेडार होता है, मतलब वो देखते रहता है कि भाई इसके बीच में कुछ नहीं आना चाहिए। जैसे इसराइल इसराइल के पास एक बहुत खतरनाक रेडार है, इसराइल बहुत छोटा देश है लेकिन बहुत पावरफुल है, ताकतवर है, समझ रहे हो ना। इसराइल का मान लेते हैं कि ये मान लेते हैं एक तरीके से देश है, तो उन्होंने इतना अच्छी तरीके से रेडार लगा रखा है कि अगर बाहर से कोई भी कुछ आता है विदाउट परमिशन, परमिशन के साथ आता है तो ओके, अगर विदाउट परमिशन आता है तो उसको हवे में वहाँ पर ही मतलब जो है उनको मार गिरा देते हैं, वहाँ पर ही हवे में, उसको देश के अंदर एंट्री नहीं करने देते हैं। अगर परमिशन है तो तुम ऊपर से जा सकते हो, ऐसा नहीं है कि तुम ऊपर से निकल गए। ऊपर से इस वजह से नहीं निकलने दिया जाता है किसी को भी, क्योंकि किसी को क्या पता है कि भाई तुम किसी भी तरीके से जा रहे हो वहाँ पर, किसी भी तरीके से हो सकता है कि तुमने बम लिया है या किसी भी तरीके से कोई घातक हथियार लिया है और तुम किसी तरीके से अगर देश के अंदर गिरा देते हो तो भाई नुकसान तो नहीं का होगा ना, और तुम तो चले जाओगे। जिस तरीके से अमेरिका ने परमाणु बम गिरा के तुरंत चला गया था, उसी तरीके से कोई भी देश आ, किसी परमिशन के बिना किसी को अंदर नहीं आने देता, हवा में आसमान में भी नहीं टहलने देता, धरती पे तो आ ही नहीं सकता। देखो मैं अपनी तरफ से आपको समझाता हूँ कि भाई केवल पाँच लोगों को ही मारा गया, लेकिन इसकी वजह से अमेरिका इतना ज़्यादा सीरियस क्यों हो जाता है, समझने की कोशिश कीजिएगा। देखिए अमेरिका के पास पॉपुलेशन ज़्यादा नहीं है, मतलब ऐसा नहीं है कि भाई मतलब जैसे हम भारत में देखो कितना ज़्यादा है, तो उनके सामने अमेरिका बहुत छोटा है, समझ रहे हो ना, उनके पॉपुलेशन हमारे सामने बहुत छोटा है, लेकिन लेकिन हमारे पास मैन पावर है, लेकिन उनके पास मैन पावर ज़्यादा नहीं है, उनके पास टेक्नोलॉजी है। वो टेक्नोलॉजी में इतने ताकतवर है, इतने ताकतवर है, समझो कि मतलब बहुत ज़्यादा पावरफुल है, समझ रहे हो, अमेरिका बहुत ज़्यादा पावरफुल है। तो उनको ना चलाने के लिए कुछ ही मैन पावर चाहिए, कुछ ही मैन पावर चाहिए, समझ रहे हो। अगर मान ले तो वो स्किल्ड जो लोग होते हैं, अगर उनको किस तरीके से हार्म होता है तो भाई क्या होता है ना कि अगर मैन पावर नहीं रहती है, जैसे कि देखोगे क्या होता है कि अमेरिका गया था, ये क्या बोलते हैं, यहाँ पर गया था जापान में, अमेरिका जापान में गया था हमला करने के लिए, तो अमेरिका के जितने भी सैनिक गए थे ना उनको मार दिया गया था, मार दिया गया था, जितने भी सैनिक गए थे, ठीक है, मार दिया गया था। अब जो जापान था वो अपनी ताकत से लड़ रहा था, समझ रहे हो ना, मतलब एक तरीके से शरीर की ताकत से लड़ रहा था। अमेरिका को गुस्सा आ गया भाई, वो परमाणु बम बना बना रहे थे, वो लोग बना रहे थे और कोशिश कर रहे थे बन जाए बन जाए, और बन गया, समझ रहे हो, एक ही बार जाके गिरा दिया, दो ही परमाणु बम गिराए, मतलब समझो कि उनकी पूरी कहानी खत्म हो गई, पीढ़ी दर पीढ़ी खत्म हो गई, समझ रहे हो ना। और जाके मतलब कुछ ही दिनों में हार मान गया। उनके पास टेक्नोलॉजी है, ताकत है, मैन पावर कम है, मैन पावर इस्तेमाल करेंगे तो हार जाएंगे, इस वजह से वो छोड़ते नहीं है, समझ रहे हो। और इसका क्या होगा ना, इसका एक इम्पैक्ट आपको देखने को मिलेगा। ये जो देखने को मिला, how US air strike in Syria may impact Indian stock market next week. किसी भी तरीके से देखो कोई भी वार होता है, आप लोगों ने सुना होगा लगभग एक दो साल पहले क्या हुआ था, चाइना और इंडिया में किसी तरीके से थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट हो गया था, थोड़ा सा, बहुत बड़ी चीज़ नहीं थी, थोड़ा हो गया था, लेकिन उसकी वजह से भी स्टॉक Market में दो तीन परसेंट तक का गिरावट देखने को मिल गया था सडन दोपहर को, समझ रहे हो। तो ये जो चीज़ होती है ना, ये मतलब स्टॉक Market को थोड़ा सीरियस वे में लेता है, किसके दिमाग में क्या चल रहा है नहीं चल रहा है, कोई ठीक ठिकाना नहीं रहता वहाँ पर। और भाई पहले तो परेशानी बढ़ी है, पहले इंटरेस्ट रेट का जो प्रॉब्लम है वो है, दो बैंक डूब चुके हैं वो है, और जिस तरीके से इंटरेस्ट रेट बढ़ रहा है तो इसकी वजह से इकोनॉमिक में पैसा नहीं घुर रहा है, ये भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। और उसके साथ साथ ये अगर एक और कहानी आ जाती है तो भाई इसकी वजह से और ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगा, और ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगा यहाँ पर। चाहे इंडियन Market हो या किसी भी तरीके से आप ग्लोबल Market को लेकर चलो, वो यहाँ साफ साफ बोला जा रहा can't afford a new tension, समझ रहे हो। ऑलरेडी इनके पास लॉट ऑफ चैलेंजेस फेस कर रहे हैं भाई, हम बहुत सारे परेशानी पहले से ही फेस कर रहे हैं। रशिया यूक्रेन के वजह से देखो दो साल से, एक डेढ़ साल से तो भाई समझो कि मतलब प्रॉब्लम देखने को मिल ही रही है, है कि नहीं है। बीच बीच में ताई, ताइवान और चाइ, चा, चाइना भी आ गया था बीच में झगड़ा करने के लिए, तो इतने सारी प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। अगर ये एक और प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता तो समझो कि भाई 2008 जैसा सिचुएशन क्रिएट हो जाएगा। और देखो ये पिछले दो तीन सालों से ना बहुत मतलब अजीबो गरीबो चीज़ें होती जा रही है। देखो कि पहले कोविड आ गया जो कि मतलब अनप्रिडिक्टेबल था, कोई इसको प्रिडिक्ट नहीं कर सकता, ऐसी चीज़ें हो सकती है। अब देखो कि बीच में ताइवान झगड़ा करना स्टार्ट कर दिया था, आ, वो भी चाइना से, ठीक है, ताइवान को छोटा चाइना बोला जाता है आपस में। उसके बाद देखो रशिया यूक्रेन कितना बड़ा कितना लंबा चल रहा है, अभी भी वार हो ही रहा, स्टिल हो रहा है यहाँ पर करके। और भाई उसके बाद अगर अब इतने सारे बैंक डूब चुके हैं, क्राइसिस आ चुके हैं, Market में प्रॉब्लम देखने को मिला है, और बहुत सारे मतलब अगर आप देखोगे तो सैंक्शन भी लगाए गए हैं देश विदेशों में, और जो जो पेमेंट करती हैं गेटवे उसको क्या बोलते हैं? स्विफ्ट ट्रांजेक्शन उसके ऊपर भी मतलब स्विफ्ट ट्रांजेक्शन के ऊपर भी मतलब जो है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम खड़ा कर दिया गया था। तो ये सारे प्रॉब्लम तो ऑलरेडी हैं। अगर ये और कुछ नए प्रॉब्लम आते हैं तो भाई प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। अगर ये मामला शांत हो जाता है यहाँ पर ही, अमेरिका अगर शांत कर देता है इस चीज़ों को तो ठीक है। नहीं तो देखो और जो बगल वाले हैं ना तो ये लोग शांत रहेंगे थोड़ा अगर धमका देने से भी, लेकिन अमेरिका अगर थोड़ा बहुत अपनी हिम्मत दिखाएगा तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगा। तो एक्सपर्ट का मानना है कि ये सारे प्रॉब्लम तो हमारे पास बहुत है, अगर और ये बढ़ता रहा तो भाई निफ्टी इस चीज़ों को बेयर नहीं कर पाएगा। बताया जा रहा अक्टूबर 2022 का जो लो आपको बताया जा रहा है 16,800 का, ये भाई मतलब समझो कि फिर इसको आ, क्या बोलते हैं, यहाँ पर ये ठहर नहीं पाएगा, फिर कहाँ जाएगा, नीचे जाएगा, ये बोलना बहुत मुश्किल रहेगा। फिर क्रूड ऑयल के प्राइस पे नज़र रखो मंडे को क्या होता है, और देखते हैं मंडे तक क्या मूड बनता हुआ नज़र आता है। जैसे कि यूक्रेन और रशिया में जब हो रहा था, बहुत सारे लोगों का मानना था ये कुछ नहीं होगा, सब ठीक हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा, वैसा नहीं होगा, लेकिन फिर भी देखो कितना लंबा खींचा है कि नहीं है। तो हम किसी को बोल नहीं सकते कब क्या कैसा होने वाला है करके, बस इतना है, सावधानी रखो, ज़्यादा अच्छा रहेगा। और अगर आप स्टॉक Market में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री रहेगा, डिलीवरी चार्जेस फ्री रहेगा, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।